असलाव अलेकुम स्टूटेंट क्या आल चाले जी मैं हूं मुहमद एहमन नजीर और जैसे के मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि बाकी सब्जेट्स की जो कंफर्म पेरिंग स्कीम मेरे पास आती जाएगी मैं आप लोगों के साथ शेर करता जाओंगा कल ही मुझे कि इसके मेरे बात करने जा रहा हूं मेरे बच्चे सबसे पहले हमारे पासورождения कुष्ण नमर एमसी की जात है तो हमारे पास चप्टर नमर 1548 स ya को चप्टर नमर 7, 9, 10 और 11 में से हर चप्टर में से एक एक MCQ जाएगा उसके बाद मेरे बेटे हमारे पास short question के portion में question number 2, question number 3 और question number 4 होता है सबसे पहले question number 2 में do chapter select किये गये short questions के लिए chapter 1, 2, 3 और 9 है इस पूरी row में सिर्फ chapter के सामने chapter के numbering लिखी हुई है, अब हम हर चप्टर से कितने number of questions select किये जा रहे हैं, उसकी बात करते हैं chapter number 1 से 3 short question आएंगे chapter number 2 से 2 short question आएंगे chapter number 3 से 4 short question आएंगे जबकि chapter number 9 से 3 short question आएंगे हाँ मेरे बचे, अगर मैं question number 3 की बात करूँ, तो इसमें chapter 4 है, 5 है 8 है, और chapter number 11 है, इसमें number of questions की जो devian है chapter 4 से 4 आएंगे chapter 2 से भी 4 questions आएंगे chapter number 3 से 2 questions आएंगे और chapter number 11 से, sorry, question number chapter number 8 से 2 और chapter number 11 से 2 short question आएंगे, अब मेरे बेटे last question जो short question के लिए है वो question number 4 है इसमें chapter number 6 है, chapter number 7 है, और chapter number 10 है इसमें चप्टर 6 से 4 short question आएंगे, चप्टर 7 से 2 short question आएंगे और चप्टर 10 से 3 short question आएंगे तो इस तरह हमारे short questions की devian है, आप इसका screenshot भी ले सकते हैं, अब मेरा बिटा, long questions की बात करते हैं 5 long questions है, question number 5, question number 6, question number 7, question number 8, question number 9 हार एक की दो-दो part होते है, पहला question number 5, इसमें दो long के part है, मतलब इसमें chapter number 1 है, उसमें से numerical का आने के chances है और इसके साथ जो pairing में है वो chapter number 4 है, इसी तरह दूसरा long question, इसमें chapter number 3 और chapter number 5 है, इसी तरह तीसरा long question, question number 7, इसमें chapter 6 और 7 है fourth one, question number 8 में, chapter number 8 में से numerical आएगा और साथ उसके साथ chapter number 11 है, इसी तरह question number 9, इसमें से chapter number 9 और chapter number 10 है तो यह मेरा बेटा long की pairing scheme थी, long में question 5, परला long question, chapter number 1, 4 से, दूसरा long question, chapter 3, 5 से, तीसरा long question, chapter 6, 7 से, फूर्थ long question, chapter number 8 और 11 से, और फिफ्थ long question, chapter number 9 और 10 से है तो यह मेरे बच्चे हमारे पास first year की pairing scheme थी, इसके बारे में मजीद अगर आपको ए question पूछना चाहते हैं, तो विडियो के end में comment कर दे, और यहाँ पे आप लोगों को मेरा contact number भी गिवन है, 0331-961-589, हमारी live session को, E-CAD और NMDCAD को, E-CAD की जो date है, वो announce हो चुकी है, और अगर आप बहुत ही अच्छे तरीके से त्यारी करना चाहते हैं, जिस इस number पे contact करें, high reasonable fee के साथ हम आप लोगों को before the 17 मैं आपका syllabus complete कर देंगे, इंशाला आपके test भी होंगे, और live और recorded दोनों तरह की classes होंगी, आपको वीडियो अच्छी लगती है, तो वीडियो के end में comment करें और अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, तो mmN नजीर चैनल को भी जरू सब्सक्राइब कर लें, खुश रहें, जीते रहें, अबाद रहें, अबाद रहें, अल्ला दलाब सब का हम्यों नासर हो, अल्ला आफिस.